Hello everyone, welcome to my channel. आज के बिगनर क्लास में मैं आपको फुल स्लीव की कटिंग बताऊंगी फॉर्मूले के साथ, ताकि आप किसी भी साइज़ के स्लीव की कटिंग बहुत आसानी से कर सकें। तो sleeve cutting के लिए मैंने यहाँ पर कपड़ा लिया हुआ है और कपड़े को मैंने दो पार्ट्स में रखा हुआ है इस तरह से। यहाँ से ये ओपन वाली साइड है और यहाँ से फोल्डेड वाली साइड, देखिए इस तरह से। और ये कपड़े की लेंथ है और ये कपड़े की विड्थ है। मैंने विड्थ वाइज कपड़े को सेंटर से फोल्ड किया हुआ है। बस यहाँ पर ध्यान दीजिए कि दोनों कपड़ों की सीधी तरफ एक दूसरे की ओर मुँह करते हुए होनी चाहिए। और यहाँ पर मैं कपड़े की उल्टी तरफ यानी कि रॉन्ग साइड पर निशान लगा ले रही हूँ। तो ये कपड़े की रॉन्ग साइड है और अंदर को कपड़े की सीधी तरफ है। अब मैं इसकी लेंथ के लिए आपको बताती हूँ। तो देखिए ये हमारे स्लीव की लेंथ आएगी। तो यहाँ पर कपड़े की लेंथ जो है वो मैंने 22 इंच की ली है मार्जिन के साथ, और ये कपड़े की हमारी विड्थ है यानी कि विड्थ मैंने ली है 20 इंच की। अब हमें इस कपड़े को विड्थ वाइज बिल्कुल सेंटर से फोल्ड कर देना है। तो यहाँ पे इसको मैंने फोल्ड कर दिया है। अब देखिए यहाँ पे चौक का निशान है तो मैं इसको पलट के इस तरह से रख दे रही हूँ ताकि मार्किंग में आपको क्लियरली दिखा सकूँ। ठीक है, अब मैं इसकी लेंथ के लिए पहले अच्छे से निशान लगा लेती हूँ। तो ऊपर की तरफ पे पहले हमें आधा इंच का निशान लगा लेना है मार्जिन के लिए जो सिलाई में दबेगा। अब इस पॉइंट से नीचे को हमें स्लीव की रेडी लेंथ के लिए निशान लगाना है। तो मुझे 20 इंच की लेंथ चाहिए तो मैंने 20 इंच पे निशान लगाया और नीचे का जो 2 इंच का एक्स्ट्रा है वो डबल फोल्ड के लिए मैं एक्स्ट्रा कपड़ा ले रही हूँ। अब इस लाइन को हमें स्ट्रेट कर देना है। तो यहाँ पर मैंने इसको स्ट्रेट कर दिया है। अब यहाँ पर ऊपर की तरफ पे आप देख सकते हैं एक साइड पे पूरा कंप्लीट फोल्ड है कपड़े में और दूसरी तरफ पे एक फोल्डेड वाली साइड है और दो ओपन वाली साइड है। तो जहाँ पर पूरा कंप्लीट फोल्डेड वाली साइड है इससे अंदर की तरफ को हमें आर्म होल की चौड़ाई के लिए निशान लगाना है। तो देखिए जितनी भी आर्म होल की लंबाई आप अपनी कुर्ती में कटिंग करते हैं ना, आर्म होल की लंबाई जितनी भी आप लेते हैं उससे एक इंच ज़्यादा हमें यहाँ पे लेना है। जैसे मैं कुर्ती में आर्म होल की लंबाई साढ़े सात इंच की लेती हूँ तो यहाँ पर मैं एक इंच ज़्यादा यानी कि साढ़े आठ इंच पे निशान लगा रही हूँ। अब यहाँ इस पॉइंट से नीचे की तरफ को हमें तीन इंच पे निशान लगाना है। ये निशान अगर आप फॉर्मूले से लगाना चाहते हैं तो फार्मूला मैं आपको बताती हूँ, जितना भी आपका बस्ट साइज़ है उसको आप 12 से डिवाइड कर दीजिए यानी कि 12 से डिवाइड कर देना है और जितना भी आएगा उतने पे आप निशान लगा लीजिए। और अगर आप फार्मूला नहीं यूज़ करना चाहते हैं तो आप स्टैंडर्ड तीन इंच पे यहाँ पे निशान लगा सकते हैं सभी साइज़ के लिए। अब जैसे यहाँ पर मैं 36 साइज़ के ब्लाउज़ या फिर कुर्ती के स्लीव की कटिंग कर रही हूँ तो बस 36 है तो उसको 12 से डिवाइड किया तो आया तीन इंच, इसलिए मैं यहाँ पर तीन इंच पे नीचे पे निशान लगा रही हूँ। अब इस पॉइंट को हमें यहाँ ऊपर फोल्डेड वाली साइड में स्ट्रेट लाइन से ज्वाइन कर देना है। तो इसको मैंने यहाँ पे ज्वाइन कर दिया है। अब इस एरिया में आपको थोड़ा सा नज़दीक से मैं दिखा देती हूँ। अब देखिए ये जो लाइन हमने खींची है इस लाइन का बिल्कुल बीचों बीच वाला हमें पॉइंट लेना है, तो बिल्कुल बीचों बीच पे आप एक निशान लगा लीजिए और इस निशान के ऊपर की तरफ को हमें आधा इंच पे एक निशान लगाना है। आधा इंच से ज़्यादा नहीं लेंगे, सिर्फ आधा इंच पे निशान लगाइए हर साइज़ के लिए। अब हमें इन पॉइंट्स को यहाँ पर हल्का सा घुमाव देते हुए इस तरह से ज्वाइन कर लेना है। देखिए तो ये हमारा बैक का आर्म होल कर्व बन गया है यहाँ पर। अब फ्रंट के आर्म होल कर्व के लिए ये जो सीधी वाली लाइन हमने यहाँ पर स्ट्रेट लाइन खींची थी, इससे नीचे को हम आधा इंच पे निशान लगाएंगे। ये जो सेंटर वाला पॉइंट है इससे ओपन वाले साइड की ओर को देखिए, जहाँ पर ओपन वाली साइड है कपड़े की, उधर की ओर को हम यहाँ पर नीचे पे आधा इंच पे निशान लगाएंगे और फिर इन पॉइंट्स को हम यहाँ पर ऐसे सेंटर वाले पॉइंट से ऐसे घुमाव देते हुए मिला देंगे और जो इसके ऊपर वाला है ये यहाँ पर हमारा इसी लाइन के ऊपर मिक्स हो जाएगा। इस तरह से हमें इसको मिला देना है। अब ये जो नीचे की तरफ को गया हुआ है ये हमारा फ्रंट का आर्म होल कर्व है और जो ये ऊपर की तरफ को गया हुआ है ये हमारा बैक का आर्म होल कर्व है। अब यहाँ पर हमें स्लीव के बॉटम वाले हिस्से के लिए निशान लगाना है, यानी कि आपके हाथ की जो कलाई होती है उसकी गोलाई को आप मेजर करिए और जितना भी आएगा उसका आधे पे यहाँ पे निशान लगाइए। तो मेरे जो हाथ की कलाई है उसकी गोलाई आ रही है नौ इंच की, तो उसका आधा यहाँ पर मैं साढ़े चार इंच पे निशान लगा रही हूँ। अब इस पॉइंट को हमें यहाँ ऊपर पे स्ट्रेट लाइन से ज्वाइन कर देना है। तो इसको मैंने यहाँ पे ज्वाइन कर लिया है। अब ये जो मार्जिन वाला हिस्सा है इसमें हमें इस लाइन को स्ट्रेट नहीं खींचना है, ना ही अंदर को करना है, हमें इसको बाहर की तरफ को इस तरह से निशान लगाना है। देखिए जैसे मैं लगा रही हूँ इस तरह से हम थोड़ा सा बाहर की तरफ को इसमें निशान लगाएंगे। ऐसा हमने इसलिए किया क्योंकि जब हम इसको डबल फोल्ड करते हैं तो कपड़ा हमारा नीचे से छोटा बड़ा ना हो जाए, इसलिए मैंने बाहर को खींचा। अब बाहर को खींचने के बाद जब हम इसको फोल्ड करेंगे तो कपड़ा हमारा बराबर रहेगा। इसके बाद हमें यहाँ पे साइड में मार्जिन ले लेना है जो सिलाई में दबेगा उसके लिए, लेकिन ये वाली जो लाइन है इसको मैं बाहर की तरफ को इस तरह से पहले सीधा कर दे रही हूँ। अब इसके बाद हमें यहाँ पर एक से डेढ़ इंच का मार्जिन ले लेना है। जितना हमने अपनी कुर्ती में लिया होता है उतना ही मार्जिन हमें इसमें भी लेना है। तो पूरा मैं यहाँ पर डेढ़ इंच का नीचे तक मार्जिन ले रही हूँ और इसको भी स्ट्रेट लाइन से ज्वाइन कर दे रही हूँ। और सेम इसी तरह से जो नीचे का मार्जिन वाला हिस्सा है उसको भी हम बाहर को टेढ़ा कर देंगे। तो यहाँ पर ये हमारी मार्किंग पूरी हो चुकी है। अब हमें इसकी कटिंग करनी है। तो सबसे पहले ये जो बैक वाला आर्म होल कर्व है ऊपर वाला, इसकी हम कटिंग करेंगे। तो यहाँ पर बैक आर्म होल कर्व की कटिंग हमने कर ली है। अब front arm hole curve cut करने के लिए हम ऊपर के दो पार्ट्स उठाएंगे। देखिए ऊपर के दो पार्ट्स मैंने उठाए और कपड़े को हमें खोल के यानी कि ओपन करके इस तरह से रख देना है। तो इसको ओपन करने के बाद अब हम इसका फ्रंट का आर्म होल कर्व कट करेंगे। तो ये जो नीचे वाली लाइन थी, अब हम यहाँ से ये जो कॉर्नर मार्जिन वाला कोना है यहाँ से हम इसको कट करना स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ पर फ्रंट आर्म होल की कटिंग मैंने कर ली है और दोनों हाथों की स्लीव्स यहाँ पर हमारी बनके तैयार हो गई हैं।